Welcome everyone, मेरा नाम अंकित मिश्रा और आज की इस वीडियो सेगमेंट में मैं आपसे बात करने वाला हूँ larval stage in different animals के बारे में। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करूँगा कि हमारे एनिमल के किस किस ग्रुप में, किस किस फाइनल में, कौन कौन सी क्लास में किस किस तरीके के larva जो हैं वो देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे फाइलम्स आपके सामने चार्ट में दिखाई दे रहे हैं और उनके बगल में उनके क्लासेस आपको दिखाई दे रहे होंगे और उनके थर्ड वाले कॉलम में आपको जो है लार्वल फॉर्म दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि हर एक एनिमल में जो है वो कई तरह के larva देखने को मिलते हैं, हर phylum में कई तरीके के larva देखने को मिलते हैं और हर phylum में कई तरीके की क्लास होती है। तो अलग अलग क्लास में हमें अलग अलग तरह के larva जो है वो देखने को मिलते हैं और कहीं ना कहीं लार्वल स्टेज भी एनिमल्स में जो क्लासिफिकेशंस होता है उनके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो सबसे पहले मैं छोटा सा इंट्रोडक्शन दूंगा लार्वल स्टेज के बारे में या larva के बारे में। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारी एक लाइफ साइकिल होती है। ह्यूमन की अगर बात करूं तो हमारा जन्म सीधे बच्चे के रूप में होता है और हम उसी तरह से एडल्ट होते जाते हैं। मतलब कि हमारे अंदर किसी भी तरीके का लार्वल स्टेज नहीं होता है, हमारे अंदर एक डायरेक्ट डेवलपमेंट जैसा डेवलपमेंट होता है। वहीं पे अगर मैं बात करता हूं आपसे जिसके अंदर लार्वल डेवलपमेंट होता है उनके अंदर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है। मतलब डेवलपमेंट तो होता है उनके अंदर भी, ऐसा नहीं कि उनके अंदर डेवलपमेंट नहीं होता, डेवलपमेंट तो होता है, लेकिन वहाँ पे एक छोटी सी लार्वल स्टेज होती है, वहाँ से वो होकर के गुजरते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम मेढक की बात करते हैं, राइट। मेढक चूंकि बहुत ही कॉमन होता है और जानते हैं उसका एक larva होता है जिसको हम लोग टैडपोल कहते हैं, राइट। तो टैडपोल की जो बात कर रहा हूँ मैं, तो टैडपोल तो चलो ये तो एक वर्टिब्रेट्स का है ना, मेढक एक वर्टिब्रेट्स है, लेकिन आज हम लोग इनवर्टिब्रेट्स larva की बात करने वाले हैं। तो उसमें जैसे टैडपोल एक larva होता है, पहले मेढक जब बनेगा तो वो एग आता है और फिर उसमें से टैडपोल निकलेगा, फिर उसमें से जा करके वो राना टिग्रीना बन रहा है। तो ये जो डेवलपमेंट होता है, इसी डेवलपमेंट की जो बीच वाली स्टेज जिसको मैंने टैडपोल बोला ना, तो आज हम उसी चार्ट के बारे में बात करेंगे कि किस एनिमल्स में कौन सा larva स्टेज होता है, उसका नाम क्या होता है, तो वही बात करने वाले हम आज आपसे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले अगर आप देखें तो यहाँ पे बगल में phylum लिखा हुआ, आपको पता है phylum में, एनिमल के phylum में सबसे पहला जो phylum आता है वो आता है पॉरीफेरा। मतलब एनिमेलिया किंगडम में अगर सबसे पहला कोई phylum आता है तो वो है phylum पॉरीफेरा। पॉली पॉरीफेरा जिसके अंदर जो एक मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, सेलुलर लेवल का ऑर्गेनाइजेशन है, इसके अंदर आपको जो लार्वल फॉर्म देखने को मिलता है वो एक बहुत फेमस लार्वल फॉर्म देखने को मिलता है जिसका नाम है एम्फीब्लास्टुला। एम्फीब्लास्टुला के बजाय भी इसके अंदर एक लार्वल फॉर्म देखने को मिलता है जिसका नाम है पैरेन्काइम्यूला। अब एम्फीब्लास्टुला और पैरेन्काइम्यूला जो है ये आपको हर एग्जामिनेशंस में देखने को मिलते हैं, स्पेशली एम्फीब्लास्टुला की अगर मैं बात करूँ तो। पैरेन्काइम्यूला भी जो होते हैं वो एक स्विमिंग लार्वल स्टेज इनके अंदर देखने को मिलता है, स्पॉन्जेस के अंदर होते हैं।
और ये हमें कई सिलेंट्रेट्स में भी देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो ये बात को भी आप ध्यान में रखिएगा कि ये केवल पॉरीफेरा में ही नहीं है, आपको कई सिलेंट्रेट्स में भी देखने को मिलते हैं। इनकी जो बॉडी होती है उनकी बॉडी के चारों तरफ आपको सीलिया जो है वो देखने को मिलते हैं। ठीक है, अगर मैं बात करूं तो सिलेंट्रेट्स के अंदर यही पैरेन्काइमुला Larva प्लेन्यूला में चेंज हो जाते हैं। तो ये बात आप इंपॉर्टेंटली ध्यान में रखिएगा कि planula is a derived form of parenchymula. तो कहने का मतलब ये है कि पैरेन्काइमुला से ही जो स्टेज बनी है उसका नाम है प्लेनुला, जो सिलेंट्रेट्स में हमें देखने को मिलती है। वहीं पे अगर मैं दूसरे Larva की बात करूं एम्फीब्लास्टुला, तो एम्फीब्लास्टुला जो है वो कुछ हमें स्पॉन्जेस मतलब कि पॉरीफेरन्स में देखने को मिलते हैं। ये फ्री स्विमिंग होते हैं, इनके आधे सेल्स के अंदर हमें जो है सीलिया देखने को मिलती है, बट आधे में हमें सॉरी फ्लैजिला देखने को मिलती है, नॉट सीलिया, दोनों में फ्लैजिला कर लीजिएगा, फ्लैजिला देखने को मिलती है, बट यहाँ पे हमें जो है आधे पोर्शंस के अंदर हमें फ्लैजिला देखने को नहीं मिलती है, मतलब आधा पोर्शन विदाउट फ्लैजिला होता है और आधा पोर्शन फ्लैजिलेटेड होता है। तो ये थोड़े से पॉइंट्स थे इंपॉर्टेंट वाले, उनको आपको ध्यान में रख लेना है। उसके बाद हम दूसरे phylum की बात करते हैं जिसका नाम है नाइडेरिया। नाइडेरिया के अंदर हमें दो देखने को मिलते हैं जिसका नाम है हाइड्रोजोआ। दो क्लासेज हैं इनकी, हाइड्रोजोआ। हाइड्रोजोआ क्लास में हमें दो Larva देखने को मिलते हैं, प्लैनुला जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, और एक्टिन्यूला। प्लैनुला आया हुआ है पैरेन्काइमुला से और यहाँ पे एक एक्स्ट्रा हमें Larva देखने को मिल रहा है जिसका नाम है एक्टिन्यूला। अब यहाँ पे हम एक्टिन्यूला और प्लैनुला की बात कर लेते हैं। प्लैनुला Larva जो होता है उसका जो प्लूरल फॉर्म होता है उसका नाम है प्लैनुलाई। इसको हम प्लूरल मतलब जब बहुत सारे प्लैनुला Larva होंगे प्लैनुलाई बोलेंगे। और साथ में ये क्राउलिंग फ्री स्विमिंग होते हैं। क्राउलिंग मतलब कि रेंग करके चलते हैं, क्राउलिंग करना जैसे मकड़ियाँ वकड़ियाँ चलती हैं उस तरीके से। और ये phylum नाइडेरिया में आते हैं और ये किसमें किसमें देखने को मिलते हैं, जेलीफिश, कोरल, सी एनिमोन्स, इनके अंदर हमें प्लैनुला Larva देखने को मिलते हैं, जेलीफिश, कोरल और सी एनिमोन। प्लैनुला की जो बॉडी होती है वो पूरी सिलेंड्रिकल होती है और इनमें बहुत सारे जो है वो आपको सीलिया दिखाई देते हैं जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, हेयर लाइक सीलिया आपको दिखाई देते हैं जो लोकोमोशंस में रोल प्ले करते हैं। वहीं पे दूसरी तरफ आप इस डायग्राम को देखिए, ये डायग्राम आपका एक्टिवनीला है। एक्टिवनीला जो होता है वो भी हाइड्रोजोन्स में देखने को मिलता है। इनमें आपको टेंटिकल्स देखने को मिले, लुक एट this, ये क्या है, ये आपके टेंटिकल्स हैं। इनके माउथ पोर्शंस के पास में आपको टेंटिकल्स, माउथ पोर्शंस यहाँ पे होते हैं और यहीं पे पोर्शन से चारों तरफ से इनके टेंटिकल्स जो है वो निकले रहते हैं। तो यही चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। और मेटामॉर्फोसिस करके ये मेडुसा फॉर्म करते हैं। मेडुसा मैंने आपको कई दफ़े बताया हुआ है। अम्ब्रेला लाइक जो स्ट्रक्चर होते हैं हमारे नाइडेरियंस के, उनको हम मेडुसा कहते हैं, और टेंटिकल्स निकले हुए जो स्ट्रक्चर्स होते हैं उन्हें हम पॉलिप कहते हैं। इसके बारे में भी अलग से वीडियो आपको मिल जाएगा। वहीं पे अगर हम बात करते हैं अपने तीसरे Larva के बारे में या तीसरे phylum के बारे में, सॉरी दूसरी क्लास के बारे में, नाइडेरिया की ही दूसरी क्लास है जिसका नाम है साइजो साइफोजोआ, जिसमें दोनों यही larva हैं, प्लेनुला और एक्टिन्यूला, और एंथोजोआ में केवल प्लेनुला देखने को मिलते हैं, एंथोजोआ देखने और एक्टिन्यूला देखने को नहीं मिलते हैं। फाइन। अब हम अगले larva के, अगले phylum की बात करते हैं। अगला phylum है टेनोफोरा। टेनोफोरा जो कि क्लास टेंटाकुलेटा और न्यूडा, इसके अंदर दो क्लासेज आती हैं, टेंटाकुलेटा और न्यूडा। ये बात को आप ध्यान में रखिएगा। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे टेंटाकुलेटा में, टेंटाकुलेटा क्लास में अगर देखेंगे तो यहाँ पे जो larva आपको देखने को मिलता है उसका नाम है साइडिप्ड। साइडिप्ड जो larva होता है उसका स्ट्रक्चर आपको ऐसा देखने को मिलता है, बिल्कुल ओवल शेप का होता है, फ्री स्विमिंग होता है, ठीक है। ये हमें टेनोफोरा में देखने को मिलते हैं। वहीं पे एक दूसरा larva है जिसका नाम है मुलर larva. क्या नाम है? मुलर larva. ये हमें प्लेटीहेलमिन्थीज में देखने को मिलता है। तो यहाँ पे आप ध्यान रखेंगे टेनोफोरा में जो larva का नाम है दोनों क्लासेस में, टेंटाकुलेटा और न्यूडा में जो larva का नाम है उसका नाम है साइडिपिड। साइडिपिड एक ओवल larva होता है, ये बात ध्यान में आप रखिएगा, फ्री स्विमिंग होता है। वहीं पे अगर हम बात करते हैं प्लेटीहेलमिन्थीज की, देखिए मैं वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा इसीलिए मैं थोड़ा सा जल्दी जल्दी बता रहा हूँ आपको। अगर आपको नोट्स बनाना है वीडियो को थोड़ा सा स्लो करके देख लेना और पॉज करके वीडियो की नोट्स बना लेना, ठीक है, क्योंकि मैं सारे पॉइंट एक्सप्लेन करूंगा, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो कभी फिर से फुर्सत में बना लिया जाएगा। तो अभी इस वीडियो में केवल मैं आपको एक तरह से चार्ट और डायग्राम दिखा देता हूं और थोड़ी थोड़ी बातें बता दूंगा। प्लेटीहेलमिन्थीज की बात करते हैं। प्लेटीहेलमिन्थीज में आपके कई क्लासेस देखने को मिलते हैं, जैसे कि टर्बेलेरिया, सिस्टोडा, ट्रिमेटोडा, मोनोजीनिया। अब यहाँ पे इतनी सारी क्लासेस हैं। अगर मैं क्लासेस की बात करूँ तो इसके अंदर larva भी बहुत ज़्यादा है। तो प्लेटीहेलमिन्थीज में अगर आपको larva का नाम याद रखना है तो आप कोई एक सिंपल फॉर्मूला आप बना सकते हो, ठीक है। बट अगर आपको याद नहीं रखना है या फिर आपको याद हो जाएगा तो आप ध्यान रखिएगा, टर्बलेरिया में मुलर larva होता है, मिरासीडियम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सर्केरिया मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ऑन्कोमिरासीडियम होता है और पिलीडियम होता है। सॉरी पिलीडियम नहीं होता, ऑन्कोमिरासीडियम तक ही आप याद रखिए, पिलीडियम निमर्शिया में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या कितनी देखने को मिली, यहाँ पे आपको देखने को मिले Muller, miracidium, cercaria, miracidium, cercaria Trematoda में भी होता है, और मोनोजीनिया ऑन्कोमिरासीडियम में, मोनोजीनिया में ऑन्कोमिरासीडियम larva देखने को मिलता है। आइए डायग्राम की तरफ नजर डालते हैं प्लेटीहेलमिन्थीज के larva के बारे में। सबसे पहले देखिए प्लेटीहेलमिन्थीज का larva है, आपको पता है फैसियोला हिपैटिका इसका एक बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, जहां पे आपको देखने को मिल रहा है मिरासीडियम larva. बगल में आप देख सकते हैं यहाँ पे मिरासीडियम larva है ये वाला, और ये larva है सर्केरिया larva. सर्केरिया larva में आपको एक टेल जैसी स्ट्रक्चर्स देखने को मिलती है, जबकि मिरासीडियम larva में हमें टेल जैसी स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलती। ये इसको इसको मतलब अलग करने का एक अलग ही साधन है। दूसरी बात, यहाँ पे आपको सीलिया देखने को मिलते हैं, इधर आपको सीलिया देखने को नहीं मिल रहे हैं। तो ये मिरासीडियम larva और सर्केरिया larva में थोड़े से डिफरेंसेस आपको देखने को मिल सकते हैं। The miracidium मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट larva है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए। The miracidium is the second stage in life stage of Trematoda. जैसे ही ट्रिमेटोडा अपनी स्टेज लाइफ साइकिल की आगे बढ़ाता है दूसरी स्टेज में ही उसे गुजरना पड़ता है मिरासीडियम Larva में। जैसे कि एग से जैसे ही वो आगे बढ़ता है तो वो किसमें कन्वर्ट होता है, मिरासीडियम Larva में। ये हमें ट्रेमेटोड्स में देखने को मिलते हैं या प्लेटीहेलमिन्थीस में देखने को मिलते हैं। When trematodes air or leg and come into contact with fresh water, they hatch into release miracidium. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि एग के बाद ये डायरेक्ट बन जाते हैं। ये पूरी तरह से सीलिएटेड होते हैं, फ्री स्विमिंग होते हैं, खुद से मूवमेंट कर सकते हैं। वहीं पे अगर हम बात करते हैं सर्केरिया Larva की तरफ, तो सर्केरिया Larva भी Larva का फॉर्म होता है, फॉर्म ऑफ ट्रिमेटोडा क्लास में होता है, पैरासाइट होता है। They develop within germinal cells और स्पोरोसाइट और रेडियाई। तो ये बाद में डेवलप करते हैं, ये पहले डेवलप नहीं करते हैं, तो इनका डेवलपमेंट बाद में होता है। A cercaria is tapering head with, uh, large penetration gland, ठीक है। It may not have a long swimming tail depending on the species. वैसे तो जितने भी आपके होते हैं, अ, ट्रिमेटोडा के अंदर, वहाँ पे आपको एक अच्छा खासा जो है टेल देखने को मिलता है, बट यहाँ पे आपको टेल का फॉर्मेशंस देखने को नहीं मिलता है। ठीक, अब हम बात करते हैं आगे की तरफ। आगे की तरफ यहाँ पे अगर आप बात करेंगे तो अगले Larva हैं ऑन्कोमिरासीडियम। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मोनोजीनिया में देखने को मिलते हैं ऑन्कोमिरासीडियम, जो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल और अलग हैं। मतलब अभी तक आपने जितने Larva नॉर्मल सुने उनसे थोड़े से अलग हैं। तो ऑन्कोमिरासीडियम Larva का डायग्राम आप देख सकते हैं। इनकी बॉडी में भी हमें सीलिया जो है वो देखने को मिल जाती है। फ्री लिविंग Larva मोनोजीनिया के होते हैं और ये बेसिकली हमें, अ, फ्लैट वॉर्म में देखने को मिलते हैं और फिश में होते हैं, क्योंकि फिश इन्फेक्टेड होती है फ्लैट वॉर्म से, तो हमें बेसिकली ये फिश में ही देखने को मिलते हैं। It is similar to miracidium to trematoda but has sclerosis, hard, hard होते हैं, मतलब आपके मिरासीडियम से थोड़े से हार्ड होते हैं। स्ट्रक्चरली मिरासीडियम Larva जैसे ही होते हैं बट थोड़े से हार्ड होते हैं, तो इसी कारण जो है हम इनको, अ, ऑन्कोमिरासीडियम का नाम जो है वो देते हैं। तो ये जो Larva थे, ये Larva हैं आपके टेनोफोरा के, और सॉरी टेनोफोरा बोल प्लेटीहेलमिन्थीस के या ट्रेमेटोडा के। ठीक, अब हम आगे बढ़ते हैं। ट्रेमेटोडा क्या है, इनकी क्लासेस हैं, और प्लेटीहेलमिन्थीस क्या है, इनकी phylum है। तो टर्बलेरिया, सिस्टोडा, ट्रिमेटोडा और मोनोजीनिया। एक Larva तो छूट ही गया जिसका नाम है मुलर Larva. यहाँ पे आप देख रहे हैं ये Larva आपका मुलर Larva है, जिसे है कि हम लोग मुलेरिया के भी नाम से जानते हैं, मुलेरिया के भी नाम से जानते हैं। ये it has eight fold symmetry, यहाँ पे आपको आठ सिमेट्री जैसे ऐसे देखने को मिल रही हैं और इनकी बॉडी में भी हमें सीलिया जो है वो देखने को मिल जाता है। चलिए अब आगे की तरफ चलते हैं। अगला जो ग्रुप है उसका नाम है आपका निमर्शिया। निमर्शिया में आपको पिलीडियम Larva देखने को मिलता है। पिलीडियम Larva का डायग्राम जो है ये रहा, कैप लाइक पूरा स्ट्रक्चर होता है। The free swimming hat shape का होता है ये Larva. निमर्शियन वॉर्म्स में हमें ये देखने को मिलता है। आगे की तरफ अगर हम बात करते हैं अगला एक बड़ा ग्रुप जिसका नाम है एनालिडा। एनालिडा के अंदर अक्सर जो पॉलीचीट्स होते हैं या पॉलीचीटा होते हैं उसके अंदर हमें दो Larva बहुत इंपॉर्टेंट देखने को मिलता है जिनका नाम है ट्रोकोफोर। ट्रोकोफोर एक काफ़ी इंपॉर्टेंट Larva है, एग्जामिनेशंस में इससे सवाल आते आते हैं। तो यहाँ पे आपके सामने है ट्रोकोफोर Larva. यहाँ पे अगर आप देखें ट्रोकोफोर Larva जो होता है also called trochophore, स्मॉल ट्रांसलूसेंट होता है, मतलब कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होगा, अंदर के बॉडी स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल रहे हैं। जैसे आप इसको जब हाथ वगैरह में लोगे तो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट सा दिखेगा, अंदर के स्ट्रक्चर्स आपको विजिबल होंगे। फ्री स्विमिंग होते हैं, इनका लार्वल स्टेज फ्री स्विमिंग होता है। मेरीन एनालिड्स और बहुत सारे मोलस्कस में भी हमें ट्रोकोफोर Larva देखने को मिलते हैं। ट्रोकोफोर स्फेरिकल होते हैं, पी शेप्ड के होते हैं और गर्डल बाई रिंग और सीलिया, ठीक है। रिंग और सीलिया भी देखिए यहाँ पे, ये आपको एक गोल गोल सा रिंग लाइक जो है वो पूरा सीलियरी बैंड आपको देखने को मिल रहा है। बगल बगल आप देखेंगे, जूमिंग कर देता हूं मैं थोड़ा सा, ये देखिए ये आपकी क्या है, सीलिया है, ठीक है। तो ये आपको हेयर लाइक स्ट्रक्चर सीलिया के भी देखने को मिलते हैं जो स्विमिंग में मदद करते हैं, लोकोमोशंस में मदद करते हैं। अब आगे की तरफ मैं और भी Larva की बात कर देता हूं। तो ये था आपका एनेलिडा जो पॉलीचीटा ग्रुप में है और ट्रोकोफोरा, और नैक्टोचीटा एक और Larva है जिसका नाम है नैक्टोचीटा। अब यहाँ पे बगल में आप देखिए the smallest Amphistoma larva falls in size, तो ये आपके स्मॉल Larva है। नैक्टोचीटा Larva जो है वो भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है, किसके अंदर, एनेलिडा के अंदर, दो Larva, ठीक। मोलस्कस के अंदर गैस्ट्रोपोडा में भी ट्रोकोफोर होते हैं और बाइवेलिया जो कि मोलस्का का ही ग्रुप है ट्रोकोफोर होते हैं। तो ट्रोकोफोर दो ग्रुप्स में आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, एक एनेलिडा और दूसरा मोलस्का। तो ये ट्रोकोफोर को ये आपको ध्यान में रखना है। फाइन, अब हम अगले phylum की बात करते हैं जिसका नाम है लोफोफोरेट्स। लोफोफोरेट्स में दो क्लासेज आती हैं जिनका नाम है फोरोनाइडा, ब्रायोजोआ और ब्रायोजोआ, यस दो क्लासेज हैं, फोरोनाइडा और ब्रायोजोआ। इसमें आपको एक्टिनुला Larva देखने को मिलता है जिसके बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। एक्टिनुला Larva आपको जो है नाइडेरिया में देखने को मिलता है और वो इसमें भी आपको देखने को मिलता है। जबकि वहीं पे अगर मैं बात करूँ ब्रायोजोआ की, तो ब्रायोजोआ में आपके जो Larva देखने को मिलते हैं वो देखने को मिलते हैं साइफोनॉटस। साइफोनॉटस Larva जो है वो हमें लोफो, लोफोफोरेट्स में देखने को मिल जाता है। वहीं पे अगर मैं अगले phylum की बात करूं तो जिसका नाम है क्रस्टेशी। क्रस्टेसी की अगर मैं बात करूं तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें कुछ Larva के नाम आपको ध्यान में रखने जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें बहुत सारे Larva आते हैं। क्रस्टेसी की अगर मैं बात करूं तो इसमें कॉपेपोडा, नॉपिलस, नॉपिलियस Larva आते हैं इसमें, और सीरीपीडिया जिसके अंदर नॉपिलियस और साइप्रिस Larva आते हैं, और मालाकोस्ट्रेका जिसमें आपके जोए और मेगालोपा, फाइलोसोमा, प्यूरिलस जो कि लॉबस्टर में देखने को मिलते हैं, नॉपिलियस, मेटानॉपिलियस और माइसिस। तो इस सब के बारे में मैं आपको अभी डायग्राम दिखा रहा हूं, तो ध्यान से देखिएगा। ये मैं जो डायग्राम आपको दिखाने जा रहा हूं ये क्रस्टेसी Larva का डायग्राम है जिसके अंदर मैंने कौन-कौन से होते हैं वो मैंने आपके सामने पढ़ दिया है। तो देखिए सबसे पहले कि मैं आपसे बात करता हूं तो ये आपका नेक्टोचीटा Larva जो मैंने बगल में आपको डायग्राम बता दिया है, ये आपका नेक्टोचीटा Larva है। तो अब यहाँ पे देखिए शुरू हो गया है मोलस्का के Larva के बारे में। मोलस्का ही था ना, एक मिनट, क्रटेसी, सॉरी क्रस्टेसी Larva के बारे में। तो क्रस्टेसी Larva की तरफ हम लोग ध्यान देते हैं।
तो सबसे पहला जो larva है इसमें है साइफोनाइटस larva. साइफोनाइटस larva आप ऐसा देख सकते हैं, बिल्कुल आपको ट्रायंगल शेप का देखने को मिल रहा है, ठीक है। फाउंड इन शैलो वाटर्स में ये हमें देखने को मिलते हैं, लेकिन कुछ ही सीजन्स में हमें ये देखने को मिल जाते हैं। वहीं पे अगर मैं बात करूँ क्रस्टेशियंस के एक और larva के बारे में जिसका नाम है नॉप्लियस। नॉप्लियस larva आप बगल में डायग्राम देख रहे हैं, called Nauplius does not differ substantially in mode of life to means locomotions for the adult appendages than adults. कहने का मतलब ये है कि ये जब आपके लार्वल स्टेज में होते हैं तो लोकोमोशन जो है वो किया करते हैं। इनमें आपको पेयर्स ऑफ लेग जो है वो देखने को मिल जाते हैं, ठीक है ना। और जबकि अनपेयर्ड सिंपल आई इसके अंदर हमें देखने को मिलती है। आगे कहते हैं pair of compound eye appear in course of some time prolong development. जैसे जैसे ये डेवलप करते हैं, ये आईज में कभी-कभी कम, जो कंपाउंड आईज होती हैं, सिंपल आई से कंपाउंड आई का भी डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है। तो क्रस्टेशियंस में आपको नॉप्लियस larva जो है वो देखने को मिल जाता है। अगला larva यहाँ पे आप देख रहे हैं साइप्रिस larva है, जो कि बेसिकली हमें इसी के अंदर देखने को मिलता है, जिसके बारे में मैंने बहुत सारे स्टेटमेंट्स लिखे हुए हैं। ये larva जो है इसका डेवलपमेंट नॉप्लियस larva से ही होता है, तो इस पॉइंट को इंपॉर्टेंटली नोट कर लीजिएगा। साइप्रिस larva का डेवलपमेंट नॉप्लियस larva से ही होता है। ये फ्री स्विमिंग होते हैं, ट्रायंगुलर शेप के होते हैं, बाईवैलेंट होते हैं, ठीक। इनमें जो है सारे बॉडी स्ट्रक्चर्स आपको ऑलरेडी देखने को मिलते हैं। इनमें आपको एंटीन्यूल्स भी देखने को मिलता है जो एक सेंसरी ऑर्गन की तरह काम करता है, और थोरैकिक अपेंडेजेस भी देखने को मिलते हैं, ठीक। यहाँ पे आपको थोरैकिक अपेंडेजेस देखने को मिल रहे हैं, वो तकरीबन सिक्स पेयर में होते हैं। Larva contain mass of germ cells, इसके अंदर में जर्म सेल्स वगैरह भी देखने को मिल जाती है। तो कहने का मतलब यह है कि जितनी बातें मैं आपको बता रहा हूँ थोड़ा मोड़ा आप ध्यान में रखिएगा। ये किसमें किसमें हमें देखने को मिलते हैं, सेक्युलाइना, बैलेनस और लेपस, इनके अंदर हमें साइप्रिस larva देखने को मिल जाते हैं क्रस्टेसी में। अगले larva की अगर मैं बात करता हूं तो इसका नाम है जोआ। देखने में काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लग रहा होगा, बट यस ये जो जोआ larva है, या जो भी पढ़िए, जोइया जोआ जो भी पढ़िए, a free swimming planktonic larval form, many decapod decapod crustaceans and specially crab that has a relatively large cephalothorax. इनका जो पूरा का पूरा जो आगे का पोर्शन होता है वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा होता है, इसी को हम लोग सिफेलोथोरेक्स कहते हैं, ब्रेन वाला पोर्शन, या सिफेलो मतलब ब्रेन, ब्रेन से रिलेटेड, ठीक है। इनकी आईज जो होती है वो काफ़ी कॉन्स्पाइकियस होती है एंड फ्रिंग्ड एंटीना, इनमें एंटीना भी आपको देखने को मिलते हैं और माउथ पार्ट्स भी होते हैं। तो जो larva आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, डायग्राम से आप समझ सकते हैं, ये आपको बेसिकली जो है सिफेलोथोरेक्स इनका थोड़ा सा बड़ा होता है। चलिए आगे बात करते हैं मेगालोपा larva के बारे में। मेगालोपा larva जो है वो आपको देखने में ही पता चल गया होगा कि ये क्रेब का larva है। यस जी हाँ, ये क्रेब के larva में होते हैं और द जो द जोई larva और metazoa larva passes through successive moults with post larval megalopa larva. Megalopa larva और जो आपका जो larva है इनका आपस में कनेक्शन होता है, ये एक के बाद एक दूसरी स्टेज में ये आ जाते हैं। ये भी आपको बाद में जाकर के क्रैब लाइक स्ट्रक्चर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। इनका भी सिफेलो जो थॉरेक्स होता है वो अनसेगमेंटेड अनसेगमेंटेड सिफेलोथॉरेक्स होता है, मतलब उसमें कोई भी आपको सेगमेंट्स देखने को नहीं मिलते हैं। आइज़ बड़ी बड़ी होती हैं, दो आइज़ आपको कंपाउंड आइज़ यहाँ पे देखने को मिल रही हैं। बाकी डिटेल्स इसमें है, आप पढ़ लीजिएगा, नोट्स वगैरह बना लीजिएगा। लेग वगैरह थोड़ा सा देख लेना, कितने कितने आपके थोरैकिक लेग्स वगैरह हैं, वो सब आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, तो ये कौन सा larva है? मेगालोपा larva, जो किसमें देखने को मिलता है? क्रैब्स में देखने को मिलता है। फिर यहाँ पे एक larva और है जिसका नाम है phylosoma larva. Phylosoma larva basically हमें लॉबस्टर्स में देखने को मिलता है, लॉबस्टर्स, रॉक लॉबस्टर्स में देखने को मिलता है। A newly hatched larva called Phylosoma larva, glass crab के भी हम नाम से इस लॉबस्टर को जानते हैं। अगर मैं बात करता हूँ ग्रेटली मॉडिफाइड माइसिस स्टेज, ये माइसिस स्टेज के मॉडिफिकेशन से जो है वो बनते हैं। बाकी आप इनके स्ट्रक्चर्स को देख सकते हैं, लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स बोला जाता है। कितने पैर हैं, क्या हैं, ये सब आप स्ट्रक्चरली देख करके पता लगा सकते हैं। तो नोट्स में आपके सामने सारी बातें लिखी हुई हैं, देख के स्क्रीनशॉट लेके आप पढ़ लीजिएगा। अब यहाँ पे हम चलते हैं आगे की तरफ। तो आगे की तरफ अगर मैं बात करता हूँ तो यहाँ पे है मेटानॉप्लियस larva ऑफ एपस। तो अभी मैं चलता हूँ, देखता हूँ कि अगला ग्रुप कौन सा है larva का। ओके, तो हमने किस किस larva क्रस्टेशियस का किस किस में बात कर लिया? क्रस्टेशी का मेगालोपा हो गया, फाइलोसोमा हो गया, लॉबस्टर हो गया, नॉप्लियस हो गया और मेटानॉप्लियस। अच्छा, ये भी हैं अभी, ये भी larva आपको क्रस्टेसी में ही देखने को मिलते हैं। ये larva Metanauplius larva, it is, it is the larval of Apus. It is second larval stage with development from nauplius larva. ये जो मेटानॉप्लियस larva है ये नॉप्लियस larva से ही इनका डेवलपमेंट होता है। इनका जो सिफेलोथोरेक्स होता है वो ओवल शेप का आपको जो है वो देखने को मिलता है। The larval has three pair of appendages just as nauplius. It has developed from rudiment four pair of appendages which later become to maxillae and two pair of maxillae of the adults. तो ये माउथ पार्ट्स वगैरह की बात कर रहे हैं और यहाँ पे ये इसकी बात कर रहे हैं। तो आप स्ट्रक्चरली थोड़ा सा देख लीजिएगा भाई, स्ट्रक्चर्स वगैरह थोड़ा सा आप देख लीजिएगा कि कौन कौन सा स्ट्रक्चर्स है, आप पूरी थ्योरी इसको देख लीजिएगा। ये माइसिस larva है, जाहिर तौर पे आपको देखने को मिल लग रहा होगा पॉलीमोन वगैरह में आपको ये देखने को मिल जाता है। तो माइसिस larva, तो ये सब जितने भी larva आपने देखे ये सारे के सारे larva क्रस्टेसी larva को बिलोंग करते हैं, क्रस्टेसी phylum को बिलोंग करते हैं। अगला phylum है जिसका नाम है एकाइनोडर्मेटा। एकाइनोडर्मेटा के अंदर हमारे क्लासेज हैं एकाइनोइडी, एस्ट्रॉइडी, एफ्यूरॉइडी, होलोथ्यूरियोडी, ये आपके क्लासेज हैं। अगर मैं इन क्लासेस के अंदर larva की बात करूं तो प्लूटियस, डाइप्लूरिला, बिपनेरिया, ब्रैक्यूलेरिया, ऑफियोप्लेट्यूरस और आपके ये हैं डोलियोलैरिया। तो ये जो larva इतने आपको देखने को मिल रहे हैं ये सारे larva एकाइनोडर्मेटा के हैं। तो मैं एक बार आपके सामने इनके डायग्राम्स को दिखा दे रहा हूँ, ठीक। तो यहाँ पे शुरू होता है larva. सबसे पहले सी अर्चिन के अंदर आपको जो larva देखने को मिल रहा है वो आप देख लीजिए। Small spiny creatures found in ocean in world planktonic larva में जाना जाता है। ये larva डाइप्लूरुला larva है। ये आपको बिल्कुल आपको जो है हाइपोथेटिकल बाइलैटरल सिमेट्रिकल होते हैं, एकाइनोडर्म larva होते हैं।
और अगर मैं बात करता हूँ तो इनकी larva जो होती है वो larva echinodermate such as Bippennaria not use technically, हम इनके लिए बिपनेरिया टर्म यूज़ नहीं करते हैं, ठीक है। वहीं पे बात करते हैं बिपनेरिया larva की, तो ये first stage in larval development of most starfish, ये हमें स्टारफिश के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तो ये हैं हमारे Bippennaria larva. Bippennaria is free swimming part of zooplanktons के अंदर हमें ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो जू प्लैंक्टॉन्स मतलब जितने भी छोटे छोटे एनिमल्स होते हैं उनको हम बेसिकली वाटर में जो रहते हैं स्विमिंग एनिमल, उन्हें हम जू प्लैंक्टॉन्स कहते हैं। तो ये बिपनेरिया larva है जो हमें एकाइनोडर्म्स के अंदर देखने को मिल जाता है। वहीं पे बात करते हैं ब्रैकियोलेरिया के बारे में, तो ये ब्रैकियोलेरिया larva है जो स्टारफिश के अंदर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। इनकी भी सिमेट्री बाइलैटरल होती है, मतलब काटेंगे तो आधे आधे पोर्शन से ये अलग आपको बिल्कुल इक्वल हाउस में अलग हो जाएंगे, ठीक है। वहीं पे बात करते हैं हम लोग आगे एकाइनोडर्म की एक और larva के बारे में जिसका नाम है ओफियोरॉइडिया। तो ओफियोरॉइडिया भी जो है वो बेसिकली आपका होता है आपका एकाइनोडर्म का ही larva, जो कि आपको इस तरीके से देखने को नीचे की तरफ आपको मिल रहा है डायग्राम, उसी तरीके से दिखता है। ओके, तो आगे की तरफ अब हम बात करते हैं अपने अगले ग्रुप की। तो अगला ग्रुप हमारा कौन सा है? अगला ग्रुप के पहले बात करूं तो एक बार मैं रिवीजन कर देता हूं एकाइनोडर्मेटा larva के बारे में। तो एकाइनोडर्मेटा के अंदर आपको एकाइनोइडी, एस्ट्रॉइडी, ओफियोरॉइडी और होलोथ्यूरियोडी देखने को क्लासेस मिलती हैं। Larva में Pluteus, Dipleurula, Bippennaria, Brachiolaria, Ophiopluteus, Doliolaria, ठीक, ये देखने को मिलते हैं एकाइनोडर्मेट्स में। हेमिकॉर्डेट्स के अंदर आपको एंटीरोन्यूस्टा, टॉर्नेरिया, एंटीरोन्यूस्टा और टॉर्नेरिया, मतलब एंटीरोन्यूस्टा जो है वो आपकी क्लास है और टॉर्नेरिया इसका larva है। यूरोकॉर्डेटा के अंदर आपको ट्यूनिकेटा क्लास के अंदर टैडपोल देखने को मिलता है। तो टॉर्नेरिया तक लास्ट larva है आपका। तो आखिरी larva की बात करते हैं यहाँ पे टॉर्नेरिया larva के बारे में। तो ये रहा आपके सामने टॉर्नेरिया larva जो कि बगल में आपको देखने को मिल रहा है। टॉर्नेरिया larva जो होता है वो एक प्लैंक्टोनिक larva है। हेमिकॉर्डेट के अंदर हमें या यूरोकॉर्डेट्स के अंदर हमें ये देखने को मिलता है, हेमिकॉर्डेट्स के अंदर हमें ये देखने को मिलता है। सच एज एकॉन वॉन का ये एग्जाम्पल माना जाता है। It is very similar to appearance of Bippennaria, ये बहुत ही ज़्यादा सिमिलर दिखता है, बिपनेरिया larva जैसा ही दिखता है, स्टारफिश के बिपनेरिया larva जैसा दिखता है, क्योंकि जस्ट इनके पहले की तरफ अगर मैं बात करता हूँ तो बिपनेरिया larva आते हैं, तो वहाँ पे आप उनसे कंपेयर कर सकते हो। तो आगे की तरफ अगर बात करूँ, इनका भी शेप ओवल होता है, ट्रांसपेरेंट सा स्ट्रक्चर्स होता है और ये टॉर्नेरिया larva अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इनके भी बॉडी के ऊपर आपको सिलियरी बैंड्स देखने को मिलते हैं। एलिमेंट्री कैनाल पूरी तरीके से कंप्लीट होता है इस larva का। एलिमेंट्री कैनाल मतलब जितने भी पार्ट्स होते हैं एलिमेंट्री कैनाल के वो सारे होते हैं। देखिए इस वीडियो को बनाने का मकसद बस यही था कि आपको एक शॉर्ट में प्रिसाइज नॉलेज मिल जाए। तो मैं फिर से एक बार आपके सामने इन चार्ट को रिवाइज कर दे रहा हूँ। पॉरीफेरा के अंदर दो larva आपको देखने को मिलते हैं, पैरेन्काइम्यूला, एम्फीब्लास्टुला, नाइडेरिया के अंदर आपको दो तीन तीन क्लासेस देखने को मिलती हैं, हाइड्रोजोआ, साइफोजोआ, एंथोजोआ नाइडेरिया के अंदर। इसमें आपको दो अलग अलग larva देखने को मिलते हैं सभी ग्रुप के अंदर, प्लानुला और एक्टिनुला। ठीक, यही आपको नाइडेरिया के अंदर दो larva देखने को मिलते हैं, प्लानुला एंड एक्टिनुला। टेनोफोरा की बात करूं तो इसके अंदर एक larva आपको देखने को मिलता है, साइडिपेट। वहीं पे प्लेटिहेलमिन्थीस की बात करूं तो इसके अंदर आपको मुलर, मिरासीडियम, सर्केरिया और ऑन्कोमिरासीडियम, ये चार larva आपको इसके अंदर भी देखने को मिल जाते हैं। निमर्शिया के अंदर आपको पिलीडियम larva देखने को मिलता है। एनालीडा के अंदर आपको ट्रोकोफोर, नेक्टोचिट देखने को, larva देखने को मिलते हैं। मोलस्का के अंदर अगर हम बात करें तो एक सिंगल टाइप का ही larva देखने को मिलता है जिसका नाम है ट्रोकोफोर। और लोफोफोरेट्स की बात करते हैं तो इसका, इसमें जो larva आते हैं उसका नाम है एक्टिनुला, जो बिल्कुल सिमिलर हैं आपके नाइडेरिया से। वहीं पे अगर हम बात करते हैं लोफोफोरेट्स के बारे में तो यहाँ पे आपको लोफोफोरेट्स में एक्टिनुला और, और एक और larva देखने को मिलता है लोफोफोरेट्स में जिसका नाम है साइफोनॉटस। और वहीं पे अगर मैं बात करूँ क्रस्टेसी के अंदर तो बहुत सारे larva हैं, नॉप्लियस, साइप्रेस, जो मेगालोपा, फाइलोसोमा और प्यूरुलस, नॉप्लियस, मेटानॉप्लियस, माइसिस। एकाइनोडर्मेट्स की बात करें तो इसके अंदर भी हमें प्लूट्स देखने को मिलते हैं, डिपने डिप्लीयूरेला देखने को मिलता है, सॉरी डाई प्लूरुला देखने को मिलता है, बिपनेरिया देखने को मिलता है, ब्रैक्योलेरिया देखने को मिलता है और ऑफियोप्लूटस देखने को मिलता है, डोलियोलेरिया देखने को मिलता है। हेमिकॉर्डेट्स के अंदर हमें टॉर्नेरिया देखने को मिल जाता है। यूरोकॉर्डेट्स में हमें टैडपोल देखने को मिलता है। तो ये थे larva के कुछ इंपॉर्टेंट चार्ट और डायग्राम। होपफुली आपको ये वीडियो पसंद आया। बस मेरा काम ये था कि आपको ये जानकारी देना। इस नोट्स को आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और देख करके स्क्रीनशॉट लेकर के भी पढ़ सकते हैं। देखिए मैंने बहुत सारी डिटेल तो आपको नहीं बताई है, बट जितनी भी डिटेल बताई आप स्क्रीनशॉट लेकर के उसे खुद पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मैं भी वही पढ़ूंगा और आप भी वही पढ़ेंगे। तो इससे अच्छा ये कि आप इसको अच्छे से पढ़ लीजिए, रिमाइंड कर लीजिए, आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतर होगा। Thank you very much.